बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर दोस्तों। तो अगर आपके प्रेगनेंसी शुरुआती दिनों में है और अक्सर आपके पेट में दर्द रहता है या फिर किसी दिन दर्द महसूस हुआ हो, तो वो दर्द क्या है? क्या ये प्रेगनेंसी कंसीव करने का सिम्टम्स है या फिर कुछ और है? सबसे पहले जानेंगे ये कि आखिर प्रेगनेंसी कंसीव इम्प्लांटेशन का जो क्रैम्प होता है वो आपको कब महसूस होता है। तो वो आपके संपर्क के छः से बारह दिन के बीच में जब आप ओवुलेशन में ट्राई करते हो तो छः से बारह दिनों के बीच में आपका इम्प्लांटेशन होता है। तो जब इम्प्लांट होता है आपके यूट्रस की लाइनिंग में एम्ब्रो यानी गर्भाशय की दीवार पर एम्ब्रो जो है वो चिपकता है, अटैच होता है। तो जब वो चिपकता है, अटैच होता है, तो उसकी दीवार पर वो खुरदुरापन करता है जिससे कि वहाँ पर वो चिपक सके। तो उस खुरदुरेपन के यानी कि जब वो स्किन थोड़ी सी निकलती है तो वहाँ पे हल्का सा आपको क्रैम्प महसूस होगा। ये क्रैम्प आपके पेट के निचले हिस्से में दाएं या बाएं साइड महसूस हो सकता है। तो ये होता है implantation cramp. जब एक बार इम्प्लांटेशन हो जाता है तो यानी कि आपकी प्रेगनेंसी रुक चुकी है। जब प्रेगनेंसी रुक जाती है तो डेट मिस होता है। डेट मिस होने के बाद भी अगर अक्सर आपको पेट में दर्द कभी-कभी बना रहता है तो एक बार ये निश्चित करें कि क्या आपने कुछ ऐसा अटपटा खाया, ऑयली, स्पाइसी या जंक फूड खाया जिसके कारण आपको पेट में हल्का सा दर्द महसूस हुआ, तो ये गैस या कॉन्स्टिपेशन के कारण भी हो सकता है। और अगर आपको ये दर्द डेट मिस होने के 10 से 15 दिन बाद बहुत ज़्यादा हो रहा है ये दर्द, और साथ ही आपको कुछ स्पॉटिंग या ब्लीडिंग के भी कुछ दिख रहे हैं, आपने टेस्ट किया, टेस्ट पॉजिटिव आया, लेकिन 10 से 15 दिन के बाद आपको कुछ इस तरीके से दिख रहा है जिसमें स्पॉटिंग हो रही है, साथ ही बहुत ज़्यादा implantation cramp इसे हम नहीं कहते हैं, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो रहा है और दाएं या बाएं साइड या पेट के निचले हिस्से में काफ़ी ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो ये मिसकैरेज की भी साइन हो सकती है। अब ये कि डेट के आसपास आपको फिर से दर्द हो रहा है लेकिन आपको ब्लीडिंग या स्पॉटिंग टाइप का कुछ नहीं होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा दर्द होता है, काफ़ी ज़्यादा चक्कर आता है, वॉमिटिंग आता है, पेट के निचले हिस्से में दर्द होते रहता है, तो ये एक्टॉपिक प्रेगनेंसी हो सकती है। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ आपने अटपटा खाया हो और हल्का सा दर्द महसूस हुआ, तो आप ये घरेलू उपाय कर सकती हैं कि गुनगुना पानी पीजिए, टहलिए, और दर्द अगर चला जाता है फिर नहीं आता है तो ये आपके खाने के कारण हो रहा है। क्योंकि प्रेगनेंसी में कई बार हल्का फुल्का दर्द इस वजह से होता है क्योंकि आप कुछ और खा लेती हैं और उस वक्त डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी स्लो वर्क करता है, जिसे पचाने में पेट को काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। और अगर आपने कुछ हार्ड चीज़ें खा ली हैं तो उसको पचने में टाइम लग रहा है और इस वजह से गैस बहुत ज़्यादा बनने लग रहा है, इस वजह से पेट में हल्का सा दर्द होता है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। जाते जाते शेयर ज़रूर करें।